गुड मॉर्निंग क्लास, आज हम इंग्लिश कलास नमबर टू शूरू करेंगे, जिसका नाम है The Clutches of Landlot, मतलब जमिंदार का चुंगल, चुंगल होता है जार, It was spring time and a young shepherd named Tom was standing his head, मतलब कि एक बसंत का time था और एक छोटा बच्चा जिसका नाम Tom था, वो क्या था, shepherd, shepherd होता है चरवाहा, ठीक है, चरवाहा होता है जो बेट बक्रियों को चराने के लिए लेके जाता है, और वो क्या कर रहा था, अपनी बेट बक्रियों की देखरे कर रहा थ His father, a peasant, was plogging the field nearby, उसके पीता जी, जो एक किसान थे, पास ही खेत में, plogging मतलब खेत की जुताई कर रहे थे Suddenly, Mr. George, the landlord, came riding that way towards Tom, अचानक जो Mr. George, जो जमेंदार थे, राइडिंग करते हुए, गोडे पे सवार होके, Tom की तरफ आगे आ रहे थे His pot belly was bouncing up and down, वो काफी मोटे थे और उनका जो पेट था, वो उपर नीचे उचल रहा था He had an air of pride about him, उनको अपने बारे में बड़ा जादा घमन था, वो अपने आप पे बहुत जादा गर्फ करते थे Stopping near Tom, वो Tom के पास रुख गे, the landlord opened his eyes wide, उन्होंने जब वो Tom के पास रुखे और उन्होंने अपनी आँखे बड़ी बड़ी खोली और Tom की तरफ देखने लगे Looking at his father, Tom की तरफ रुखे फिर देखा, फिर उन्होंने Tom के फादर को देखा, he said, hey you shepherd, that peasant over there, what is he doing? उन्होंने Tom से पूछा, hey चरवाहा, जो वहाँ पे आदमी खड़ा है, वो वहाँ पे क्या कर रहा है? Tom was surprised and replied, Tom जो था, वो हैराउन हुआ और उसने जवाब दिया, that peasant is my father, जो peasant, जो वो किसान है, वो मेरे पिता जी है, sir, he is plogging the field, sir, जो वो मेरे पिता जी है, जो खेद की जुताई कर रहे है, why does he need to plog it, ask the landlord, landlord ने पूछा, उनको क्या ज़रूरत है उस खेद को जुताई करने की, Tom did not realize that the visitor was Mr. George himself, and thus he, and thus was speaking innocently, Tom को बिल्कुल नहीं पता था, कि जो वो visitor जो आए है, Mr. George जो थे, वो उस खेद के जमिनदार है, और उनको वो सब कुछ साफ साफ, इनुसेटी सच्चाई से सब कुछ बता रहा था, why if my father leave the landlord's field unplugged, अगर वो कहता है, Tom कहता है, कि अगर मेरे पिताजी, जो जमिनदार का खेद है, उसको बिना जुताई किये रहने देंगे, what will become a foolish landlord, वो एक मुर्ख landlord होगा, वो एक मुर्ख जमिनदार होगा, जिसको पता नहीं चलेगा, he would not get any penny ever, और वो अगर उसको पता चल भी जाता है, तो वो मेरे पिताजी को पैसे नहीं देगा, Mr. George Froning about continue talking, tell me, then what is your mother doing, Mr. George जो है, वो उनको बड़े अकड के Tom को देख रहे थे, tell me, फिर उसको बहुत है, कि tell me, अब तुम मुझे बताओ, कि तुम्हारी मदर जो है, वो क्या कर रही है, okay students, अब हमने यहां तक यह पढ़ लिया है, कल हम इसका आगेगा पढ़ेंगे, okay students, thank you,